हलो मित्रों, जै माता दी, माता राने की कृपाशे आसा करते हैं, आप और आपके प्रिवार वाले अच्चे हुंगे, सुवस्टू होंगे मित्रों मनुष्य के जीवर में ग्रहों की गरनाओं के अनुसार कई प्रकार के महत्पूर्ण घटनाएं जीवर में घटित होती रहती हैं ऐसे में जोति सास्त्र के अनुसार भविश्य में होने बाली विभिन्य घटनाओं का आकलन करके मनुस्य के जीवन में जो सुब घटनाएं हैं उन्हें और जादा सुब बनाया जा सकता है और जो की विविन्य प्रकार की ऐसी घटनाएं हैं जो की मनुस्य को व्याकुल कर सकती हैं विश्रित कर सकती हैं परिसान कर सकती हैं तो उन घटनाओं में के वदले आप कुछ ऐसे उपायो को करके जीवन को बदल सकते हैं और आने वाले भविश्य को बहत्रिन, सुन्दर और लाप प्रद बना सकते हैं मत्रों, जोतिस गन्नाओं के अनुसार ग्रोहों के रासियों में परिवर्तन होने की वज़ा से, ग्रोहों में परिवर्तन की वज़ा से तथा कई प्रकार के सुब क्रियाकलाफों की वज़ा से आप जीवन में लाप की प्राप्ती भी आसानी जे कर सकते हैं मतरों आपको बताना चाहेंगे कि आपका आने वाला समय कैसा रहने वाला है आज का यह विडियो आपके लिए बहत्रिन रहेगा क्योंकि जो 30 गर्नाओं के अनुसार हम आपको बताने वाले हैं कि आपके जीवन में कौन सी घटनाएं घटित होने वाली हैं किस प्रकार से धन की देवी मातालक्ष्मी जी को परसंद कर सकते हैं। मातालक्ष्मी जी और भगवान स्रीहरे विस्नु जी की किरपा से किस प्रकार धन धान्य से आप परिपुर्ण हो सकते हैं। जीबर में रुपय पैसे की फ्राप्ति कर सकते हैं। कारे वैपार वैवसाय लवलाईट के शेतर में भी किस प्रकार उजवल भविस्य की कामना कर सकते हैं, उजवल सफलताओं को प्राप्त कर सकते हैं और कारे शेतर में जिसमी प्रकार की जोबी प्रिसानिया, तकलिफें और आपको कश्टों का सामना करना पड़ रहा है ये कश्ट आपके वैपार से जुड़ी, आपके वैविसाय से जुड़ी या आपके करियर वैविसाय से जुड़ी हो सकती हैं तो इन सभी से किस प्रकार आप चुटकारा पा सकते हैं मत्रों आपको बताएंगे आपके जीवन के बारे में और आपके लवलाइस के बारे में आपके स्वास्त बैपार करियर के चित्र में किस प्रकार सफलता को फ्राप्त कर सकते हैं घर में होने वाले ग्रीक रेज या पारिवारिक मद्वेदों को किस्पकार दूर कर सकते हैं मत्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरे तक देखिएगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सके तुमत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा गौर से सुने समझें और वीडियो में बताए गई बातों को आप अपने जीवन में जिसे हद तक अनुसार आप उतारोगे आपको उसी के अनुसार और अपने कर्म के अनुसार अपने भविस्य को सुधारने का मुका भी प्राप्त होने वाला है तुमत्रों आपको बताना वाले हैं कि आज का दिन आपके लिए उन्नती दिलवानी वाला रहेगा आने वाले समय कारिशित्र वेपार लवलाइब के चित्र में आपका बहत्रिन स्थावित होगा आयात नर्यात के चित्र में भी लाब की प्राप्ति होने वाली है जो लोग नौकरी वेसा वाले हैं मित्रों, जिन लोगों का नौक्री लग चुका है, जो लोग नौक्री करते हैं, उन लोगों को कारिशित्र में उन्नती की प्रापती होंगी, और तरक्की देखने को मिल सकती हैं, तरक्की मिलती भी देख रही हैं, लेकिन आपको अपने प्रियास को लगातार शफलता की और ले जाने का कारी करना होगा मित्रों आप परिसरान नहों आप बिलकुर भी चिंतित नहों आप अपने दीवन में दिन्चरिया में अपने आपको सम्मिल्द करके कारशित्र में काफी बड़ी कुसकबरी को प्राप्त करने वाले हैं जो लोग अविवाहित हैं जिन लोगों के विवाह के मारग में बिबिन्य परकार की घटनाएं बिबिन्य परकार की बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं और वो काफी लंबे समय से प्रियास कर रहे हैं परन्तों फिर भी उन लोगों के विवाह के मारग में आए दिन कोई न कोई बाधाएं आ रही है वैसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी रासी की परिवरतन होने की वज़ہ से इस छेत्र में आपको सफलता मिलती हुई दिख रही है मत्रों अगर आप अविवाहित हैं तो आपके विवाह के बहत्रिन अवश्रों की प्राब्ती होंगे, विवाह के बहत्रिन मोके मिलेके और विवाह के एक अच्छा विचार भी आपके मन में आने वाला है। अच्छे परिवारों में आपका विवा तैह हो सकता है जिनकी वज़े से आपके बच्चे का आने वाला भविश्च भी काफी उजवल रहेगा आपकी होने वाली जीवन साथी आपका पुन सहयोग करने वाली है मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप वीदेशों से आयात नर्यात का वेवसाय अगर करते हैं अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर विजनस करते हैं तो मित्रों उनके छेत्रों में भी आपको बहुत बड़ा दील मिलने वाला है क्योंकि देव ग्रूब रस्पती इस समय आपके रासी के इगारवे भाव में गोचर करने वाले हैं रासी के इगारवे भाव में गोचर करने की वज़े से आपको धन धाने में बढ़ोत्री होंगी मान सम्मान में बढ़ोत्री होंगी एस्वर की फ्राप्ति होंगे इज़त के चितर में भी काफी प्रदे देखने को मिलेगा और आपको पहले से ज़्यादा खुश्चों की फ्राप्ति होंगे पहले से ज़्यादा आपको धन-धन की फ्राप्ति होने वाली हैं बत्रों आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप इस समय किसी पुरानी बात को लेकर परिसान हैं, अगर आप किसी पुराने जगडे को लेकर, जंजटों को लेकर या किसी मद्भेत को लेकर परिसान हैं, तो आप परिसान नहों, क्योंकि आपकी परिसानी बहुत जल्द भगव स्रीहरी विश्मुजी की कृपा से कारिश्यत्र के साथ साथ आपको लवलाइब के शेत्र में भी काफी बड़ी और उज्वल सफलता की प्राप्टी होती भी दिख रही है मतरों इस समय आप किसी पुरानी कल्तियों को लोगों के सामने ला सकते हैं या फिर लोग ही आपके पुरानी कल्तियों को कुरेद कर निकाल सकते हैं जिनकी वज़ा से आप इस समय परिसानी में फ़सकते हैं लेकिन प्रसान होने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है यह आपके समय परिक्षे की घड़ी चल रही है और इस परिक्षा में आप उत्रिन होगे और बहत्रिन सफलताओं को भी प्राप्त कर सकोगे मत्रों अगर आप विवाहित हैं और आपका संतान है तो मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आपको संतान सुखो की फराप्ती होंगे और संतान भी आपका सहयोग करने बाला है माता फिता से आपको पूरुन सहयोग की फराप्ती होंगे आप किसी भी कारे को करपाने में आसान से सक्टम होंगे, दोस्तों के साथ आप कही घुमने फिरने और किसी नई मनोरंज़क च्ष्टान पर घुमने का बना सकते हैं, परन्थु आपको वे फुजूल के खर्चों पर इस समय लगाम लगाने की जूरत हो गींगे वे बेफुजूल के खर्चे आपके प्रसानी को ला सकते हैं, बड़ी समस्ताइं खड़ी कर सकता है। इसलिए आपको इसमें बेफुजूल के खर्चो को करने से बचने का प्रियास करना होगा। आर्थिक श्टित्यों को बहत्तर बनाने के लिए आपको लगतार पर्यास करने होंगे आपके जो कारिशेत्र में शत्रु हैं आपके विरोदी हैं यह जो भी आपके अगैंस्ट हमेशा रहते हैं उन सभी पर आप बिजय की प्राप्ति कर सुकोगे और आपका बिजय पराप्त कर सकते हैं मतरों आज अगर आप किसी संतान से कोई भी वादा करते हैं तो आप अपने वादे को पूरा करने की अवज से कोशिच करें वादो को पूरा करना आपके जीवन में लापत लवाएगा अगर आप वादा करते हैं तो आप वादा भी पूरा करें नहीं तो आपके संतान नराज हो सकते हैं मतरों जो लोग बेरुजगार हैं जिन लोगों को रुजगार के शत्र में काफी मेहनत करने की बाद भी सफलता नहीं मिल रही है या आप बहुत ज़्यादा परिसान हो रहे हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी भी इंटर्व्यू में जाने से पहले किसी भी कारे को कूरा करने से पहले या कहीं भी नोकरी मांगने जाने से पहले आपको एक उपाय करना है आपको गाई को हराचारा जरूर खिलानी है और गाई को हराचारा खिला दें इससे आपके सभी बिगड़े कारी बनेंगे और कारिशेत्र में कौफी ज्यादा सफलता की प्राप्ती होने वाली हैं आपके सभी बिगड़े कारी बनेंगे आप अपने पुर्वजों को याद कर लें पुर्वजों को याद करके घर से बाहर निकलें या फिर आपके घर में मंदिर होगा मंदिर में आप जाएं आप घर से बाहर निकलने से पहले मंदिर में जाएं मंदिर में सभी देवी देवताओं को अस्मरन कर लें उनके सामने न तो मस्तक होकर परनाम करें और आप अपने काम के बारे में उनसे कहें उसके बाद आप उस कारे के रिए घर से बाहर निकलें ऐसे में आपका काम जरूर बनेगा और आपके सभी बिगड़ेवे कारे भी बनेंगे और आपके जो भी मनों कामनाएं हैं वो अवसे पूरी होगी जो लोग प्रोपटी डीलर हैं जो लोग निवेश करते हैं इनवेश्ट करते हैं उन लोगों को बताना चाहूंगा कि आपका समय समय कौफी अच्छा रहेगा परन्तु आप किसी भी इनवेश्टिंग को करने से पहले अच्छे से समझ कर बूज़कर ही करें आपको भागे का साथ मिलेगा, जिनकी वज़े से आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा, खुशियों से मंगल मैं रहेगा, आपको ग्रिहस्त जीवन में बहुत तो बड़े समस्याओं का समधान मिल सकता है, आपकी जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा, कारिश्यत्र काम करने वाले लोगों के साथ आप समंधों को बहतर रखने की कोशस करें उनके साथ चिकने चुपुणी बात को करने का फ्रियास करें और जो भी काम मिले उसे सबसे फहले करने का कोशस करें टीम वर्क करने का आप सबसे टीम को कमांड करने की बुद्धी को लाने का फ्रिया नहीं